Welcome to our channel Effective Study. आज के टॉपिक में हम बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इजरायल की यात्रा की, इसके एग्जाम के हिसाब से क्या इंपॉर्टेंस है, साथ ही साथ विश्व राजनीति और वर्ल्ड इकोनॉमी के हिसाब से भी क्या इंपॉर्टेंस है। क्योंकि हम जानते हैं कि इजरायल एक बड़ा ही शक्तिशाली देश है अपनी सेना के हिसाब से, और भारत जो है वो काफ़ी डिपेंडेंट रहता है इजरायल पर, क्योंकि हथियार जो है वो भारत इजरायल से इंपोर्ट करता है। तो इस लिहाज से ये यात्रा जो है वो भारत के हिसाब से काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जा रही है। और चूंकि इस यात्रा को इतनी इंपॉर्टेंस दी जा रही है कि जो डोनाल्ड ट्रंप का इजरायल का जो दौरा होना है, ये इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसको दी जा रही है, क्योंकि इजरायल के राष्ट्रपति जो है रूबेन रिवलिन, वो भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे। साथ ही साथ वहाँ के प्रधानमंत्री के साथ भी मोदी का जो है वो मीटिंग है। जैसा कि हम जानते हैं कि दोनों देशों के बीच में जो है वो लगभग 25 सालों से बेहतरीन कूटनीतिक संबंध है। साथ ही साथ जो है नरेंद्र मोदी इस बार इजरायल जा रहे हैं, सीधे इजरायल जाएंगे, ना कि फिलिस्तीन होकर जाएंगे, क्योंकि भारत के जो अभी तक कूटनीतिक संबंध थे वो फिलिस्तीन के साथ मजबूत थे, लेकिन चूंकि नई विदेश नीति के अकॉर्डिंग भारत जो है वो इजरायल से संबंध मजबूत करना चाह रहा है और फिलिस्तीन को दरकिनार कर रहा है इस मामले में। इसके बाद बात करते हैं भारत और इजरायल के संबंधों की। तो भारत और इजरायल के जो संबंध हैं वो सन 1950 में जो है भारत ने इजरायल को एक देश के तौर पर मान्यता दी थी, और उसके बाद जो कूटनीतिक संबंध है वो उन्नीस सौ बानवे से शुरू हुए हैं, क्योंकि इसका कारण यह है कि इससे पहले भारत जो है वो इजरायल के जो धुर विरोधी देश था फिलिस्तीन, उसका समर्थन करता था। और इजरायल और फिलिस्तीन के संबंध कुछ ऐसे हैं जैसे कि भारत और पाकिस्तान के। तो फिलिस्तीन का समर्थन करने के कारण भारत और इजरायल के संबंधों के बीच में जो गैप था वो एक्चुअल में कूटनीतिक संबंध उसमें शुरू हुआ है सन उन्नीस सौ बानवे से। इसके बाद आते हैं उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ बासठ में जो है वो भारत और चीन का युद्ध चल रहा था। उस समय इजरायल ने भारत की काफी मदद की थी। भारत ने इजरायल से उपकरण लिए थे, जैसे मोर्टार, मोर्टार रोधी उपकरण, ये सब जो है उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में लिए थे। उसके बाद पैंसठ के युद्ध में, इकहत्तर और कारगिल युद्ध में भी भारत ने इजरायल से काफी जो है सैन्य साजो सामान लिए थे। फिर उसके बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में मोरारजी देसाई सरकार ने जो है इजरायल के साथ जो है संबंध अच्छे बनाए। जो कम्युनिकेशन का गैप था भारत और इजरायल के मध्य में, वो मोरारजी देसाई सरकार में पूरा हुआ। और वहां के इजरायल के जो रक्षा मंत्री हैं, डिफेंस मिनिस्टर थे उस समय के, वो भारत के दौरे पर भी उस समय आए थे। उसके बाद सन उन्नीस सौ पिचासी में संयुक्त राष्ट्र सभा में जो महासभा के दौरान भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी और इजरायल के प्रधानमंत्री सिमोन पेरेस उस समय के, उनकी मुलाकात हुई। ये दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों के बीच में ये पहली सार्वजनिक मुलाकात थी। और उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में जो है वो उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव थे, उन्होंने जो है वो भारत और इजरायल के साथ अच्छे संबंध बनाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान निभाया था। और दो हज़ार तीन में जो भारत के विदेश मंत्री थे जसवंत सिंह, वो इजरायल के दौरे पर गए थे। तो ये पहले भारतीय विदेश मंत्री थे जो इजरायल के दौरे पर गए थे। और सन दो हज़ार पंद्रह में भारत के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी वो इजरायल के दौरे पर गए थे। इजरायल के दौरे पर जाने वाले भारत के ये पहले राष्ट्रपति थे।
और इसके बाद चार जुलाई को जो है वो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वो इजरायल के दौरे पर जाएंगे और ये पहले प्रधानमंत्री होंगे जो इजरायल के दौरे पर जाएंगे। तो देखते हैं कि इस दौरे की जो है वो क्या क्या इंपॉर्टेंस है, क्या इस दौरे के मायने हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे नंबर वन, जो इजरायल का जो है मुख्य धर्म है वो यहूदी है। तो लगभग 6000 यहूदी जो भारत में रह रहे हैं, भारत के महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, गुजरात और केरल के अलग-अलग शहरों में जो यहूदी रह रहे हैं लगभग 6000, उनको अल्पसंख्यक का दर्जा मिलने की उम्मीद है। तो प्रधानमंत्री के इजरायल दौरे के दौरान भारत को आतंकवाद से लड़ने में मदद मिलेगी। और हम जानते हैं जैसा कि टेक्नोलॉजी, रक्षा टेक्नोलॉजी में इजरायल जो है वो काफ़ी मजबूत है, तो हमें उससे कुछ टेक्नोलॉजी का भी आदान प्रदान करने को मिलेगा। नंबर तीन, इस दौरे से जो है अमेरिका और बाकी पश्चिमी देश जो हैं वो जैसे कि यूरोपीय कंट्री, वो काफ़ी खुश होंगे। लेकिन पाकिस्तान को इससे काफ़ी मुश्किलें हो सकती हैं, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि पाकिस्तान के जो है वो इजरायल के साथ काफ़ी मजबूत रिश्ते नहीं हैं, लेकिन भारत के जो है इजरायल से मजबूत रिश्ते होने के कारण पाकिस्तान के लिए ये काफ़ी जो है वो नुकसानदेह हो सकता है। पाकिस्तान पर कूटनीतिक दबाव बनाने में काफ़ी मदद मिल सकती है। इसके बाद देखें अगला पॉइंट, प्रधानमंत्री के इजरायल दौरे से निश्चित रूप से भारत को कई क्षेत्रों में व्यापारिक लाभ मिल सकता है। जैसा कि हम जानते हैं कि इजरायल जो है टेक्नोलॉजी में मददगार है, तो भारत अगर किसी हथियार या किसी वेपन्स के लिए डील करता है इजरायल में, तो मेक इन India प्रोग्राम के तहत उन्हें भारत में ही बनाने का निमंत्रण दे सकता है। तो उससे जो है भारत को काफ़ी रोजगार का लाभ और व्यापारिक लाभ मिल सकता है। साथ ही साथ इसका जो अधिकांश लाभ है वो इजरायल को ही मिलेगा, क्योंकि भारत एक विशाल इकोनॉमी है और एक बड़ा देश है, चूंकि इसलिए इजरायल को भी इसके काफ़ी लाभ हो सकती हैं। और इजरायल से जो है भारत के पुराने रिश्ते हैं, तो जैसा कि मैंने कहा रक्षा के संबंध में काफ़ी सारे डील हो सकती हैं इस बार। आ, कई एक वेपन्स जो है भारत वो इजरायल से खरीद सकता है, कई एक ड्रोन खरीद सकता है। क्योंकि हम जानते हैं कि अभी तक कोई भी भारतीय प्रधानमंत्री इजरायल इजरायल नहीं गया है, इसलिए अंतर्राष्ट्रीय इकोनॉमी के हिसाब से, अंतर्राष्ट्रीय यानी कि विदेश नीति के हिसाब से ये काफ़ी महत्वपूर्ण दौरा होगा। अभी तक कोई पीएम अगर विदेश यात्रा पर इजरायल की नहीं गया है तो उसका कारण जो है वो उस समय की अंतर्राष्ट्रीय विदेश नीति होती है। इजरायल में चूंकि भारतीय लोग कम रहते हैं, इसलिए वहां पर भारतीय लोगों के लिए नौकरी की गुंजाइश कमी है। और भारतीय प्रधानमंत्री जो है वहां के विपक्ष के नेता से भी मिलेंगे, क्योंकि इजरायल की लगभग सभी पार्टियां जो है वो भारत के पक्ष में ही रहती हैं। तो इस तरह से हम देखें तो काफ़ी सारे मुद्दों पर इस बार डील हो सकती है और एग्जाम के हिसाब से भी इसकी इंपॉर्टेंस काफ़ी हो सकती है। तो देखते हैं आगे क्या डील्स होती हैं, क्या एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। आज के इस वीडियो में भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने बताई हैं, जैसा कि भारत और इजरायल के जो संबंध हैं उसमें से काफ़ी सारी महत्वपूर्ण चीज़ें बनती हैं। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस तरह के और भी वीडियो आप चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और उसके नज़दीक जो बेल आइकन है उसे क्लिक करें। वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you, good bye.